आप देख रहे हैं समर इंडिया यूज चानल कृपिया समर इंडिया यूज चानल को सब्सक्राइब करें उतर प्रदेश के गजरॉला ओद्योग एक नगरी में एक निर्दाई पिता की करतूद तीन बच्चों को रसी से बांध खंबे पर लटका कर की पिटाई पडोसियों ने यह कुरूरता देखी तो पडोसियों के हुए रोंगटे खड़े पडोसियों ने किया विरोध इस पर करतूद की तस्वीरें साफ नजर आ रही है लेकिन गजरॉला पुलिस घटना की जानकारी से इंकार कर रही है जबकी मामला ओद्योग एक नगरी गजरॉला के मोहला जलाल नगर का है समर इंडिया के लिए गजरॉला से कपिल चावला की रिपोर्ट उत्तर प्रदेश के हसन पुरते हिसी ख्रित्र के गाओं का मामला यहार अविवार की रात नाशनल हाइवे पर पाक बड़ा के नजदीक बूज पूर जात लगाने डा रहे ग्रामीनों की सड किनारे खड़ है अल दो मौत होने से गाओं में कोहरा मच्चा हुआ है अल सैद नंगली थाना क्षेत्र के गाओं पहाड़ पूर बकाल के ग्रामीन रविवार की रात को मैक्स गाड़ी से बूज पूर जात लगाने के लिए जा रहे थे अल रविवार की रात करीब 11 बजे मैक्स में टाय पंचर हो गया चालक ने सड़ किनारे मैजिक को खड़ा कर दिया एल इस दोरान पीछे से आ रहे दूद के टेंकर ने मैक्स में जोरदार टक कर मांच दी अल टक कर मार कर दूद टेंकर फरार हो गया काफी खोच बीन के बाद भी टेंकर का पता नहीं चल सका है दुर घटना में मृतक निरंजन पुत्र बलुवा तीस वर्ष तथा मासूम अंकर पुत्ररी शिपाल शुन्य तीन वर्ष की मौके पर मौत हो गई अल करीब दो दर्जन से अधिक लोग घायल हो गए अल घायलों को अमरोहा मुरादाबाद संभल हासनपूर के नेजी अस्पतालों में भरती कराया गया है एल जहां पर ग्रामिंग कैलाश गीता की हालत गंभीर बनी हुई है किस समय की घटना आई है कितने लोग में मरें हैं इसमें दो लोग मरें तीन साल बच्चा और एक करीवन तैटिस साल गया है कैसे कैसे हुआ हमाई गाड़े मोगे पिंचर पिंचर होने बाद में गाली खड़ी कर दिए एक दूर्ट की गाड़ी आरी पीछे से हैं उसने उस हासन पुर से समर इंडिया के लिए सूरज पाल सिंकी रिपोर्ट कर दो